थोस्तों नवस्तार मेनमु संग्सें सत्ना महा पॉर नहीं कराँ आ पारेय ममम्प पे काम उन्हें दूर्भ नेम के करमचारियों से अधी कण ःधिक खत्रा और जन्द प्रतिनितियों से भी अस्ता प्रिभासा में बात करते हैं इन्हें यहां से हटायद है नहीं हटे 2003 में प्रदेश में भाजपा की सरकार बनी 2004 में संग के दिगज नेता स्रीकृष्ण माहिसुरी का जब मैं इंटर्व्यू करने गया तब उन्होंने अकेले में उससे सवाल किया था आकिर सतना शेहर का विकास कैसे संभव होगा मैंने उनसे उस सवे कहा था सतना नगर निगम से आठ लोगों को इस्तानांत्रिक कर दिया जाए सपना से हटा दिया जाए विकास होता दिखने लगेगा संभव तो उन्होंने प्यास भी किये मगर वह सफल नहीं हो पाए नगर निगम में आठ ऐसे लोग आज भी है जो ब्रश्टाचार की जड़ है जो विकास के दुस्मन है जिनके रहते शेहर का विकास हो पाना संभव नहीं है मगर इन्हें अठा पाना भी शिवराज सिंग चोहान के वश में नहीं है इनकी जड़े कापी गहरी और मजबूत है एक उधारन और दे रहा हूँ सपना नगर निगम के तातकालिक अतिक्रमण प्रभाली राम अर्थमिस्त्रा की मैंने लोका युक्त में सिकायट की लोका युक्त ने मेरी चार्ज बैठा दी मगर यसा अधिकारी का कुछ नहीं हुआ जग की मैंने प्रमाण सहिद सिकायट की थी सपना महापौर जब सुरक्षा के लिए गनमेन की मांग अपर इतने अडिक दिखे तब मैंने खोश चुरू की आखिर उन्हें इतना कत्रा किस्से है जैस्तन चौक के व्यापारी संग से जिने उन्होंने पैचाना ही नहीं बैठने के लिए भी नहीं पूछा पानी पूछना तो दूर की बात है या फिर पन्नी लाज चौक के व्यापारी संग से जो पांस सूत्री मांगो को लेकर कुछ दिन पहले ही अभी महापौर से मिले थे वैसे कल कलेक्ट्रेट की बैटक में जो भी हुआ उससे कांग्रेसी कम भाजपाई कुछ ज़्यादा कुछ नजरा रहे है बैटक में प्रवारी मंत्री के आस पास महापौर कल की बैटक में नहीं बैट पाए फिर जब गनमें की बात पर महापौर ने एसपी की शिकायत प्रवारी मंत्री से की और प्रवारी मंत्री विजय शाह ने जिस साही अंदाज में महापौर की मान को सारजनिक रूप से धोया उस दोरान बैटक में उपस्तित भाजपा नेताओं के चेहरों पर जो विजय हरसो उल्लास से भरी मुस्कान लोगों ने देखी उससे लगता है कई भाजपाई महापौर के इस अपमान से कापी खुस नजर आए अब एक अहें सवाल क्या गर्मैन मिल जाने से महापौर मंचाये फैसले निगम कार्याले में बैठकर ले पाएंगे पूर महापौर मंता पांडे के एक निरने से खपा ओकर निगम के कर्णचारी कैसे आंदोले थोटे थे अंसंग, धर्ना, प्रदर्शंग सब कुछ देखने को मिला था कुछ अधिकारी ही नगर निगम में सब कुछ है, यही ठेकेदार है, यही जनता है, यही विकास है और यही शेहर के विनास के कारण भी है, सबसे अधिक प्रभारी, अधिकारी, सब परभारी है राजाराम त्रिपाटी जब महापौर थे, स्वरगी इंदराज सिंह यादो प्रतिपक्ष के नेता थे, उस समय जैस्तन चौक के कम्यूटी हाल में एक बैठक हो रही थी, महापौर राजाराम त्रिपाटी ने एक इंजीनियर से फाइल दिखाने के लिए कहा, इंजीनियर फाइल लेकर आए, तब इंदराज सिंह यादो ने पूछा, इस फाइल में क्या कार्योजना बनाई गई है, बैठक में पढ़कर सुनाओ, महापौर राजाराम त्रिपाटी ने भी कहा, उस इंजीनियर से, कि यह योजना पढ़कर सुनाओ, यह इंजीनियर अपना लिखा अपनी बनाई कार्योजना नहीं पढ़काए, आज इसी इंजीनियर के पास सबसे अधिक सपना शेहर के विकास की भाईये हैं, सबसे अधिक इनी के कंदों पर विकास का बोज है, आओ खाए, अपना सपना का संपूर बज़ग